अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें।
क्या योगी राज में सुरक्षित नहीं है यादव? क्या यादवों पर किए जा रहे हैं हमले? यादव पर हमला करने का वीडियो वायरल, पहले पूछी जाति और फिर किया हमला। वीडियो वायरल होने के बाद सपा भड़की।
ये तो वही ले अरे चचा ई का
तो सुना आपने, कानून के राम राज में जाति पूछकर अब लोगों को निशाना बनाया जा रहा है और दावा किया जा रहा है कि हम लोग पढ़े लिखे समाज से ताल्लुक रखते हैं। पढ़े लिखे समाज में जाति पूछकर कौन भेदभाव करता है? और जो भेदभाव करते हैं वो आंखों से नहीं अक्ल के भी अंधे होते हैं, जो इंसानों में फर्क करते हैं। जाति पूछकर मारपीट करने वाले ये एक नेताजी हैं जिनका ताल्लुक गाजीपुर जिले से है, जहां एक यादव से नेताजी इतने खफा हुए कि पहले जाति पूछी और फिर लगे थप्पड़ बरसाने। वीडियो में नेताजी अपने परिवार से मिले संस्कारों को सुंदर सुंदर गालियों से सुशोभित कर रहे हैं और एक के बाद एक थप्पड़ बरसा रहे थे। पीड़ित पर जब पहला थप्पड़ लगा तो वो भी चौंक गया, क्योंकि उसे भी इस मारपीट की उम्मीद नहीं थी। लेकिन नेताजी का पारा इतना हाई था कि उन्होंने ना आओ गिना न ताओ, सीधा थप्पड़ पेल दिया।
ये तो वही ले अरे चचा ई का चचा सुनिए, चचा सब भेंट करो।
मामला UTTARPRADESH के गाजीपुर का है और थप्पड़ बरसाने वाले नेताजी का नाम कमलेश सिंह है, जिनकी पत्नी आरती सिंह सादात ब्लॉक प्रमुख हैं। जानकारी के मुताबिक ओमकार नाथ यादव नाम का शख्स पंचायत चुनाव को लेकर चुनाव प्रचार कर रहा था और इस बात से भड़के कमलेश सिंह ने पहले तो पूछा कौन बिरादर हो और उसके बाद दे दनादन थप्पड़ बरसा दिए।
ये तो वही ले अरे चचा ई का चचा सुनिए, चचा सब भेंट करो।
इस वीडियो के वायरल होने के बाद सपा के नेताओं का पारा हाई है और वो कार्रवाई की मांग कर रहे हैं। सपा नेताओं का कहना है कि यादवों को योगी सरकार में टारगेट किया जा रहा है, जो गलत है और इसे बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। वहीं इस बीच कमलेश सिंह जमकर सुर्खियों में छाए हुए हैं। सपा नेताओं का कहना है कि रामराज का दावा करने वाले राम से भी सीख नहीं ले पाते। राम ने दलित समुदाय की शिवरी के जूठे बेर खाए थे और उन्होंने जाति में फर्क नहीं किया था, लेकिन रामराज का दावा करने वाले जातियों में फर्क करते हैं, जो इनकी कथनी और करनी में फर्क दिखाता है और इनकी समझ पर सवाल उठाता है, इनके मानसिक दिवालियापन को दर्शाता है। Bureau report, media Halchal.